चक्कर आना या सिर घूमना बहुत आम बात है। इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि ज़्यादा समय भूखे पेट रहना, कमजोरी या अन्य कोई वजह जिसकी वजह से आप अचानक बेहोश होकर गिर पड़ते हैं। वैसे कई बार तो चक्कर ज़्यादा देर बैठे रहने के बाद अचानक उठने पर भी आते हैं, जिसमें आपको लगता है मानो पूरी धरती गोल गोल घूम रही है। इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन सही से न होना। अचानक और बार बार चक्कर आने की स्थिति को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। ऐसे में आप अपने घर पर ही कुछ चीज़ों का इस्तेमाल कर उपचार कर सकते हैं। चक्कर आने पर तुलसी के रस में चीनी मिलाकर सेवन करने से या तुलसी के पत्तों में शहद मिलाकर चाटने से चक्कर आना बंद हो जाता है। चक्कर आने पर धनिया पाउडर 10 ग्राम तथा आंवले का पाउडर 10 ग्राम लेकर एक गिलास पानी में भिगोकर रख दें। सुबह अच्छी तरह मिलाकर पी लें, इससे चक्कर आने बंद हो जाते हैं। खरबूजे के बीजों को पीसकर घी में भून लें। अब इसकी थोड़ी थोड़ी मात्रा सुबह शाम लें, इससे चक्कर आने की समस्या में बहुत लाभ होता है। सिर चकराने पर आधा गिलास पानी में दो लौंग डालकर इसे उबाल लें और फिर उस पानी को पी लें। इस पानी को पीने से लाभ मिलता है। 20 ग्राम मुनक्का घी में सेंक कर सेंधा नमक डालकर खाने से चक्कर आने बंद हो जाते हैं। जिन लोगों को चक्कर आते हैं उन्हें दोपहर के भोजन के दो घंटे पहले और शाम के नाश्ते में फलों का जूस पीना चाहिए। रोजाना जूस पीने से चक्कर आने बंद हो जाएंगे। लेकिन ध्यान रखें कि जूस में किसी प्रकार का मीठा या मसाला नहीं डालें, सादा जूस पिएं। जूस की जगह चाहे तो ताज़े फल भी खा सकते हैं। चाय और कॉफ़ी कम पीनी चाहिए। अधिक चाय कॉफ़ी पीने से भी चक्कर आते हैं। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो हमने इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक साझा की है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।